प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। वाणी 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 पवित्र है, शाश्वत है, जीवन का मन्ना है।
तेरह जनवरी बुधवार। पहला पाठ इब्रानियों के नाम पत्र अध्याय दो वाक्यांश चौदह से अठारह तक। पाठ का मूल वाक्य है, यह आवश्यक था कि वह सभी बातों में अपने भाइयों के सदृश बन जाए। परिवार के सभी सदस्यों का रक्त मांस एक ही होता है, इसीलिए यीशु भी हमारी ही तरह मनुष्य बन गए, जिससे वह अपनी मृत्यु द्वारा मृत्यु पर अधिकार रखने वालों को शैतान को परास्त करे और दासता में जीवन बिताने वाले मनुष्य को मृत्यु के भय से मुक्त कर दे। वह स्वर्गदूतों की ही नहीं बल्कि इब्राहिम के वंशजों की सुध लेते हैं। इसीलिए यह आवश्यक है कि वह सभी बातों में अपने भाइयों के सदृश बन जाएँ, जिससे वह ईश्वर संबंधी बातों में मनुष्य के दयालु और ईमानदार महायाजक के रूप में उनके पापों का प्रायश्चित कर सके। उनकी परीक्षा ली गई और उन्होंने स्वयं दुख भोगा है, इसलिए वह परीक्षा में दुख भोगने वालों की सहायता कर सकते हैं। यह प्रभु की वाणी है।
संत मार्कुस के अनुसार पवित्र सुसमाचार अध्याय एक वाक्य उनतीस से उनतालीस तक। यीशु सभागृह से निकलकर याकूब और योहन के साथ सीधे सिमोन और अंद्रेस के घर गए। सिमोन की सास बुखार में पड़ी हुई थी। लोगों ने तुरंत उसके विषय में उन्हें बताया। यीशु उसके पास आए और उन्होंने हाथ पकड़कर उसे उठाया। उसका बुखार जाता रहा और वह उन लोगों का सेवा सत्कार करने लगी।
संध्या समय सूरज डूबने के बाद लोग सभी रोगियों और अवदूतग्रस्तों को उनके पास ले आए। सारा नगर द्वार पर एकत्र हो गया। यीशु ने नाना प्रकार की बीमारियों से पीड़ित बहुत से रोगियों को चंगा किया और बहुत से अवदूतों को निकाला। वह अवदूतों को बोलने से रोकते थे, क्योंकि वे जानते थे कि वह कौन है। दूसरे दिन यीशु बहुत सवेरे उठकर घर से निकले और किसी एकांत स्थान जाकर प्रार्थना करने लगे। सीमोन और उसके साथी उनकी खोज में निकले और उन्हें पाते ही ये बोले, सब लोग आपको खोज रहे हैं। यीशु ने उन्हें उत्तर दिया, हम आसपास के कस्बों में चलें, मुझे वहां भी उपदेश देना है, इसलिए तो आया हूं। और वह उनके सभागृहों में उपदेश देते हुए और अवदूतों को निकालते हुए सारी गलीलिया में घूमते रहते थे। यह प्रभु का दिव्य सुसमाचार है। ख्रिस्त प्रभु की जय। मेरे प्रिय भाई और बहनों, हमने कुछ दिन पहले क्रिसमस मनाया, अर्थात प्रभु यीशु के संसार में आगमन का त्योहार मनाया। और आज के दोनों पाठों में क्रिसमस का उद्देश्य बताया जाता है कि प्रभु यीशु इस संसार में क्या के लिए आए। आज का पहला पाठ इब्रानियों के पत्र के अध्याय दो से लिया गया था। वहां पर हमें बताया जा रहा है कि प्रभु यीशु सबके लिए सब कुछ बने। पौलुस कहते हैं, इसलिए यह आवश्यक था कि वह सभी बातों में अपने भाइयों के सदृश बन जाएं, जिससे वह ईश्वर संबंधी बातों में मनुष्यों के दयालु और ईमानदार महायाजक के रूप में उनके पापों का प्रायश्चित कर सके। अंतिम वचन में आपने सुना, उनकी परीक्षा ली गई और उन्होंने स्वयं दुख भोगा है, इसलिए वह परीक्षा में दुख भोगने वालों की सहायता कर सकते हैं। प्रभु यीशु के संसार में आने का यही मकसद था, यही उद्देश्य था। पापी, दुर्बल, कमजोर मनुष्य की परिस्थिति में उतर आना, उनकी तरह उन परिस्थितियों और उन दुखों से गुजरना और उनके लिए एक महायाजक बनना, पिता के सामने उनके लिए प्रार्थना करने वाला बनना। प्रभु यीशु हर दर्द पीड़ा से होकर गुजरे। जरा सोचिए, क्या इस संसार में कोई व्यक्ति है जिसने प्रभु यीशु से ज्यादा दुख भोगा है?
उनके बचपन से लेकर अंतिम पल तक विभिन्न प्रकार के मानवीय अनुभवों को उन्होंने अपने ऊपर झेला, स्वीकार किया। प्रभु यीशु को कैसे कैसे सामाजिक तिरस्कार का अनुभव करना पड़ा, धार्मिक गुरुओं के द्वारा तिरस्कार का अनुभव करना पड़ा, अन्याय सहना पड़ा, अपने ही प्रियजनों के द्वारा तिरस्कार अनुभव करना पड़ा, अकेलापन अनुभव करना पड़ा, क्रूस पर चढ़ाए गए, अन्यायपूर्वक मार डाले गए। इस संसार में एक मनुष्य जिन जिन कठिन परिस्थितियों से गुजर सकता है, दुखों से गुजर सकता है, उसका एक फर्स्ट हैंड अनुभव प्रभु यीशु को मिला। यीशु हमारी तरह बने। यही तो क्रिसमस है। ईश्वर मनुष्य बना, हमारी परिस्थिति में उतर आए। इसलिए इस संसार में कोई भी नहीं कह सकता है यीशु को मेरे दर्द का अर्थ नहीं मालूम है। सब कुछ उन्होंने सहा। और आज के सुसमाचार में हमने सुना, बहुत ही रोचक है कि प्रभु यीशु संपूर्ण समय लोगों के साथ बिताते हैं। चारों सुसमाचार को आप ध्यान से पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि प्रभु यीशु दूसरों के लिए जी रहे थे। A man for others, दूसरों के लिए जीना। इस दुनिया में अधिकतर लोग किसके लिए जीते हैं? अपने लिए जीते हैं। किसके बारे में सोचते हैं? अपने बारे में सोचते हैं, अपने बारे में। मी, मैं, मेरा, मेरा परिवार, मेरा पति, मेरी पत्नी, मेरे बच्चे, मेरा कौम, मेरा समुदाय, मेरी बिरादरी, मेरा धर्म, मेरा, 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 यानी मुझ से जुड़े हुए। वास्तव में स्वार्थता पशुता है। पशुओं के बीच में कोई भी चीज डालिए, आप देखेंगे उनकी स्वार्थता। स्वार्थता पशुता है, निस्वार्थता दैविक है, ईश्वरीय है। प्रभु यीशु ने अपना संपूर्ण जीवन, विशेष करके तीन साल का सार्वजनिक जीवन लोगों के लिए जिए, पूरा समय लोगों को दिया। उन्होंने अंतिम पल तक अपने आप को लोगों के लिए अर्पित किया। इसीलिए हम पढ़ते हैं यूहन्ना के सुसमाचार के अध्याय तीन वाक्य सोलह में, ईश्वर ने संसार से इतना प्यार किया कि उसने उसके लिए अपने इकलौते पुत्र को अर्पित किया।
प्रभु यीशु स्वयं कहते हैं यूहन्ना के सुसमाचार के अध्याय 15 वाक्य 13 में कि इससे बड़ा कोई प्रेम नहीं है कि एक मित्र अपने मित्र के लिए अपने प्राण अर्पित कर दे। प्रभु ने हमारे लिए अपने आप को अर्पित किया। यीशु हमारे लिए जिए, हमारे लिए मरे, हमारे लिए पुनर्जीवित हुए। वास्तव में संपूर्ण सुसमाचारों के द्वारा, अपने संपूर्ण जीवन के द्वारा प्रभु यीशु ने हमसे एक बात कही है। वो बात क्या है? मनुष्य हो तो ऐसा। यीशु ने एक मनुष्य का जीवन जिया है, एक मनुष्य का जीवन पूर्णतया जिया है। आज हमारी दुनियाएँ कितनी छोटी हो गई हैं, हमारी दुनियाएँ कितनी छोटी हो गई हैं। आश्रम में इतने वर्षों तक रहने के बाद और जनता के साथ घुल मिलने के बाद, चारों ओर घूमने फिरने के बाद, मेरी दुनिया तो बहुत बड़ी हो गई है, बहुत बड़ी। और कभी-कभी घर जाने का मौका मिलता है, अपने भाई बहनों के साथ बैठता हूँ तो मुझे लगता है कि उनकी दुनिया कितनी छोटी है। एक दंपति, उन्होंने अपनी दुनिया को कितना छोटा बना दिया है। हम और हमारा एक बच्चा, बस इतनी ही दुनिया, उसी के लिए जी रहे हैं। यह प्रभु यीशु के मनोभाव से बिल्कुल भिन्न है। एक विश्वासी कभी भी इतनी छोटी दुनिया में जी नहीं सकता है। उसको अपनी दुनिया को और बड़ा करने की जरूरत है, अपने परिवार को और बड़ा करने की जरूरत है। ये स्वार्थपूर्ण छोटी दुनिया एक मसीही और विश्वासी की दुनिया नहीं हो सकती है। प्रभु यीशु ने हमें यही सिखाया है, अपने संपूर्ण जीवन के द्वारा अपने संसार को बड़ा बनाओ, और भी लोगों को उसमें लाओ, और भी लोगों को लाओ, और भी लोगों को लाओ, और भी लोगों को लाओ। व्यक्तिगत जीवन में भी हम में से कई लोग विवाहित नहीं हैं, हमारे व्यक्तिगत जीवन में भी हमारी दुनिया को उतनी छोटी नहीं होनी चाहिए। We need to make a broader world vision. एक बहुत बड़े संसार का निर्माण करना है जिसमें बहुत सारे लोग होंगे। कभी-कभी हमारी कुछ बहनें जो कॉन्वेंट से बाहर कभी नहीं निकलती हैं, जो सिर्फ प्रार्थना में समय बिताती हैं, मैं ऐसे कई कॉन्वेंट्स को जानता हूँ, उनकी दुनिया हमारी दुनिया से भी बड़ी है। वे सारे संसार से प्रार्थना में जुड़े हुए हैं, सारे संसार के लिए प्रार्थना करते रहते हैं, उनका संपूर्ण जीवन वे सारे संसार के लिए बिताते हैं। प्रभु यीशु ने आज के सुसमाचार के द्वारा हमें यही सिखाया है, हमें अपने संसार को बड़ा करना है, जितना हो सके बड़ा करते जाएं, सारे संसार के लिए जिए। आइए हम प्रार्थना करें।
प्रभु यीशु, इस सुंदर दिन के लिए धन्यवाद देते हैं, इन पवित्र क्षणों के लिए धन्यवाद देते हैं। आज तूने हमारे सामने एक बहुत बड़ा रहस्य खोला है, एक बहुत बड़ी बात रखी है। हम अपने में कितने खोए हुए रहते हैं यीशु, सिर्फ अपनी आवश्यकताओं के बारे में ही सोचते हैं, अपने दुखों के बारे में ही सोचते हैं। हमारी नज़रें बाहर की ओर खुली नहीं हैं, हम दुनिया को देख नहीं पाते हैं। हमने अपनी दुनिया को बहुत छोटा कर रखा है। प्रभु यीशु, तेरा संसार कितना बड़ा था। हमारे मन को खोलिए, हमारे हृदयों को खोलिए, हमारे संसाधनों को खोलिए, हमारे संसार को बड़ा बनाइए। हम सिर्फ अपने लिए नहीं बल्कि दूसरों के लिए जीना सीखें। केवल अपने परिवार के लोगों के लिए नहीं बल्कि अन्य लोगों के लिए जीना सीखें। प्रभु यीशु, हमारे हृदयों को बढ़ाकर, हमारी आत्माओं को बढ़ाकर, हे प्रभु यीशु, इन वचनों को सुनने वाले मेरे भाई बहनों पर तरस खा, उनके हृदयों को बढ़ाकर यीशु। आज का संपूर्ण दिन उनके लिए अनुग्रह का दिन, आशीष का दिन हो। हर प्रकार की बाधा से, बंधनों से उनको आज छुटकारा मिले। वे जहां कहीं भी जाएं उनको तेरी उपस्थिति का एहसास हो। तेरे दूतों को भेजकर हर प्रकार के अंधकार की शक्ति और दुष्ट आत्मा के हर प्रकार के प्रपंच से उनको बचाए रखा। प्रभु यीशु, जो रोगी हैं उनको चंगा कर। इन पवित्र क्षणों में उन्हें स्पर्श कर, स्पर्श कर यीशु, स्पर्श कर। हम ये प्रार्थना तुझे अर्पित करते हैं, ग्रहण कर। आमीन।
प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। वाणी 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 पवित्र है, शाश्वत है, जीवन का मन्ना है।